Hello students and today we are on chapter number ten but why in ten अब आप कहोगे सर ये चैप्टर नहीं हुआ, वो नहीं हुआ, नाइन्थ नहीं हुआ। सो, बेटा ऑनलाइन क्लासेस के लिए मैं नाइन्थ चैप्टर को स्किप कर रहा हूँ because Python को ऑनलाइन टैकल करना बहुत ही मुश्किल है। मैं तो पढ़ा दूँगा लेकिन आपको समझ में नहीं आएगा, और अभी नहीं आएगा तो सेवन्थ में भी दिक्कत होगी, एट्थ में भी दिक्कत होगी, इन फ्यूचर आपको हमेशा दिक्कत रहेगी। सो I want that कि जो पाइथन का चैप्टर है अपना बेटा वो हम टैकल करें अपनी लाइव क्लासेस में। वैसे भी अभी तो आप मस्ती काट रहे होगे, I think you are enjoying your life right now. लग रहा होगा वाह कितनी ठंडी पड़ रही है, कितना एंजॉय कर रहे हैं, but we teachers are there in this school. चलो कोई नहीं, हमें तो अच्छा लगता है स्कूल आकर के, आप भी आओगे तो और अच्छा लगेगा। बाय the way अभी आपको क्या करना है बच्चा, कॉपी पेन लेके बैठना है, ठीक है। जो भी डाउट होंगे आपके, आपको नोट डाउन कर लेने हैं। बीच वीडियो में पॉज करके वापस से ग्रुप में डाउट्स नहीं पूछने हैं। आप पूरी वीडियो देखिए। I am there for you, I always clear all your doubt. Today I will also do the same, you don't have to worry about it. Okay, so watch this video. I think this video will be about 15 minute maximum, ठीक है। चलो एक मिनट तो मैंने ऐसी बात करने में निकाल दिया। खैर आज हम लोग बात करने हो सॉरी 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 आज हम लोग बात करने वाले हैं चैप्टर नंबर 10 एआई यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में। अभी आप क्लास में होते तो मैं आप सबसे पूछता कि बताओ बेटा एआई क्या होती है, तो कई बच्चे खड़े होते अलग अलग ओपिनियन देते, कई लोग सही बोलते, कई लोग गलत बोलते, फिर मैं उसमें करेक्शन बताता और आपको पता चल जाता कि एआई क्या होता है। But all this things is not possible here. So मैं आप लोगों से पूछता हूँ कि what is AI, और आप अपने मन में सोचिए कि एआई क्या होता है। You will get ten seconds for that. Okay, cool enough. आपको अपने मन में एआई के बारे में पता चल गया होगा। चलिए जो भी आपके मन में आया होगा मैं आपको बता दूँ। एआई को देख, जैसी मैंने बोला आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, आप सबके कई लोगों के मन में रोबोट आया होगा। You will see, you will, you आपके मन में आया होगा रोबोट, आप किसी के मन में आया होगा स्पेसशिप, किसी के मन में आया होगा ऑटो ड्राइविंग कार्स, किसी के मन में आया होगा गूगल एलेक्सा, किसी के मन में sorry Google assistant, Alexa, Amazon Alexa, या अलग अलग टाइप के इस टाइप की चीज़ें आपके मन में आई होंगी। तो बिल्कुल सही चीज़ें आपके मन में आई हैं, ये एकदम आप सही समझ रहे हो, यही है एआई। एआई मीन्स कोई भी मशीन जब इतनी इतनी इफ़िशियंट हो जाए, उसके अंदर इतनी कैपेसिटी आ जाए कि वो मशीन अपना डिसीजन ले सके। If any machine are so much capable so that he can sorry machine can take its own decision is known as AI. वो मशीन क्या हो जाएगी बेटा मेरी, एआई हो जाएगी, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से पूर्ण हो जाएगी, यानी उसमें artificial intelligence will be integral part of that machine if the machine is capable to take their own decision.
ठीक है, चलो अब हम क्लासिफिकेशन की बात करते हैं। Classification of artificial intelligence. Artificial intelligence refers to the process of simulating human intelligence in man-made machine like computer system. Human intelligence includes learning, reasoning and self-correction among its there. ठीक है, तो अब यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे आपको एक बात समझ में आएगी कि ह्यूमन क्या करता है, ह्यूमन अपने आप से कैसे सीखता है। आपने आप आपके घर में अगर छोटा बच्चा होगा, उसको आपने अगर किसी चीज़ के लिए मना किया तो वो करने की कोशिश करता होगा। ठीक है, तो मतलब एक ह्यूमन कैसे सीखता है, ठीक उसी तरीके से हम चाहेंगे कि हमारी मशीन भी क्या करे, चीज़ों को चीज सीखना सीखे, लर्न करना सीखे, नई नई रीजनिंग को डेवलप करना सीखे, अपने आप को करेक्शन सीखे। जैसे कि अगर आप कभी आग के सामने हाथ लेकर आप जल गए तो अपने हाथ को आप पीछे ले लोगे, तो अगली बार क्या होगा, अगली बार आप कहते हैं ना वो एक कहावत है, दूध का जला दही भी फूक फूक के नहीं, दूध का जला छाछ भी फूक फूक के पीता है। मीन्स that कि अगर किसी के पास साथ एक बार गलत हो जाता है तो उसको पता होता है कि how I have to protect myself. अगर वैसे मशीन भी करने लग जाए तो क्या है, वो एआई है। एआई के तीन पार्ट हैं, A N I, A G I, A S I. मतलब ए एन आई क्या है, ए एन आई बोले तो आर्टिफिशियल नैरो इंटेलिजेंस, फिर क्या है artificial general intelligence and artificial super intelligence. देखते हैं ये करके। ए एन आई का मतलब होता है is the ability of A I system to perform a single task efficiently and effectively. मतलब क्या कि किसी भी एक सिंगल टास्क को ये एक समय एक साथ कर पाएँगे। कुछ सिस्टम जैसे कि आपके सिरी, एलेक्सा और कॉर्टाना, कॉन्टाना क्या है, कॉर्टाना आपके विंडोज़ 11 में आपको मिलेगा, ठीक है, कॉर्टाना। ये क्या होते हैं, ये किसी एक स्पेशल काम के लिए ही डिज़ाइन किए जाते हैं, यानी एक समय में एक काम करेंगे, एक वॉइस कमांड करेंगे। अगर मैंने बोला okay Google do this thing, तो वो ओके गूगल का कमांड सुनते ही क्या होगा, एक ही कमांड को एक समय में आगे फॉरवर्ड कर पाएँगे। Next is your artificial general intelligence A G I. A G I क्या है, A G I can be defined as the ability of A I system to learn, to learn, perceive, understand and function completely like humans. These systems are hard to develop because replications of human brain is theoretically, impo-, theoretically possible but not practical to implement. Currently there is no AGI system. It is still the research stage. चलो AGI एक था, बताऊं कौन था? चिट्टी। अब कौन चिट्टी? रोबोट। रोबोट में एक मूवी एक बनी थी जिसमें रोबोट मूवी में एक रोबोट बनाया गया था जो कि क्या था, एक एजीआई था। मतलब क्या था, एक एजीआई था यानी कि जो खुद से चीज़ों को लर्न करता था, चीज़ों को अंडरस्टैंड करता था और अपने आप को ह्यूमंस की तरह बिहेव कर सकता था, पूरा ह्यूमन था वो एक तरीके से। तो ये क्या हो गया, ये हो गया आपका एजीआई का एग्जाम्पल, जो कि पॉसिबल नहीं हुआ है, अभी तक पॉसिबल नहीं है, but it can be in future.
Now A S I, अब सोचो जब A S, A S I क्या है, super intelligence. A S I refers to the ability of an A I machine और A I system that could perform any task better than human with cognitive behavior. With ASI, a system would become so self-aware that it would surpass the level of cognitive performance and decision-making skills found in human. ASI is currently a hypothetical situation as depicted in movies and stories, whereas machines have taken over the world. तो ASI को आपको मैं मूवी के एग्जांपल से ही बताता हूँ। आप में से कई बच्चों ने टर्मिनेटर मूवी देखी होगी। टर्मिनेटर में क्या होता है, टर्मिनेटर में वो एक मशीन डेवलप करते हैं जो क्या करती है, पूरे ही नेटवर्क को, मीन्स that पूरे इंटरनेट को अपने एक्सेस में ले लेती है और फिर एक बवाल होता है। आपने ट्रांसफॉर्मर्स मूवी देखी होगी जहाँ पे कुछ ऐसा ही काम होता है। तो ए एस आई क्या है, मैं मूवीज़ का एग्जांपल ज़रूर ले रहा हूँ क्योंकि ये मूवीज़ में दिखाया गया है, ठीक है। पेरेंट्स या कोई भी अगर सुन रहा हो तो ये ना सोचे कि मैं बच्चों को मूवी देखने के लिए इनको फॉरवर्ड कर रहा हूँ, बता रहा हूँ। No, but I am just taking this examples because all these such examples exist in that movies. चलो, तो ए एस आई क्या है बेटा? A S I means any system which is more, more efficient than human. एक ह्यूमन से भी ज़्यादा एफिशिएंट हो, कुछ ऐसा सिस्टम जो कि टेक ओवर कर ले पूरी इंडस्ट्री को, पूरे मतलब चीज़ों को। ऐसा कोई सिस्टम जो कि मतलब ह्यूमन की डिसीजन स्किल से भी इसकी अच्छी डिसीजन स्किल हो, डिसीजन लेने की कैपेसिटी हो, तो क्या हो जाएगा बेटा, वो हो जाएगा A S I, means artificial super intelligence. Now importance of A I. Nowadays AI has become an indisp-, क्या? <coughs> Okay. Now देखो अब कहते हैं एआई क्या है। यहाँ पे जो एआई जैसा integral part of our life, ये हमारे लाइफ में हम इस पर डिपेंड करते हैं हमेशा हर जगह पर। The fields where AI can be applied and utilize are limitless. यहाँ पे हम इसको कहीं भी, भी यूज कर सकते हैं, इसका कोई भी लिमिटेशन नहीं है। देखो इसमें कुछ एआई बेस्ड चीज़ें मैं आपको बताऊँ, जैसे कि रडार होते हैं बेटा, ये रडार हमारे डीआरडीओ में बनते हैं, डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशंस में। अब ये डीआरडीओ क्या करता है, डीआरडीओ अलग-अलग तरह की मशीनरीज डेवलप करता है, किसके लिए, अलग-अलग मिलिट्री फोर्सेस के लिए, बीएसएफ के लिए भी बनाता है, हमारी इंडियन आर्मी के लिए भी बनाता है, नेवी के लिए भी बनाता है, सभी के लिए कौन बनाता है, डीआरडीओ डेवलप करता है। अब डीआरडीओ ने क्या किया, एक ऐसा सिस्टम बना दिया कि ठीक है भैया ऐसा है कि इसको आप ले जाओ बीएसएफ वालों, और भाई आप क्या करें इसको, इसको आप करिए अपने बॉर्डर पे install. And this is machine is so so much capable कि अगर कोई भी दुश्मन का जहाज आएगा तो मशीन क्या करेगी, अपने आप ही उसको मार गिराएगी। यानी कौन सी machine, Nag, Nag missile of India क्या करेगी, किसी भी आने वाली मिसाइल को क्या करेगी, हवा में ख़त्म कर देगी, एयर टू एयर। मारो भैया तुम क्या करोगे, ठीक है, तुम पर मिसाइल मारोगे, हम यहाँ से नाग मार देंगे। तो नाग मारेंगे तो क्या करेगी नाग, उसको इंटरसेप्ट कर लेगी, एयर टू एयर ही क्या करेगी, इंडिया को डिफेंड, डिफेंस प्रोवाइड कराएगी।
तो ये भी क्या है, ये भी एक एआई बेस्ड सिस्टम है। चलो मैं I was just taking an example जाके आपको समझ में आए कि एआई कैसे काम करती है। अब पहला क्या है बेटा, एआई क्या है, एआई इन गेमिंग। देखो gaming industries uses AI technology to improve their strategic aspects of games. The main objective of AI games to generate responsive, adaptive और intelligent behaviour primarily of in non player characteristics similar to the human like intelligence. Games such as Fear, Alien Isolation and Tic-Tac-Toe uses AI technology to present different game scenarios and predictable, uh, unpredictable opponents each time when a user plays the game. अब देखो बेटा एआई में क्या है, अब ऑनलाइन जो शतरंज आप खेलते हो, शतरंज में भी क्या होता है, वो किससे लर्न करता है, जैसे एक शतरंज का एक गेम बना, वो एआई की मशीन बनी, वो क्या करेगा, जैसे आप गेम खेलोगे तो आपकी मूव्स को सीख लेगा, नेक्स्ट टाइम वो आपकी ही मूव को आपके खिलाफ यूज़ करेगा। तो एक समय ऐसा है कि जब वो मशीन इतनी एक्सपर्ट हो जाएगी कि उसको चेस का चैंपियन भी नहीं हरा पाएगा। और ये ऐसा हुआ है, आप गूगल पे सर्च करना, ठीक है, कि एक चेस की मशीन इतनी कैलिबर है, उसके अंदर कैपेसिटी है कि उसको ए, जो शतरंज के चैंपियन थे, चेस चैंपियन थे, उन्होंने भी वो, उसको भी वो हरा नहीं पाए ना, ठीक है। तो इस टाइप के गेम्स जो होते हैं जिसमें ह्यूमन की तरह की स्ट्रेटजी लगानी होती है, वहाँ पे क्या होता है, इनका यूज़ किया जाता है। Now A I in commerce. अब आपको पता होगा कि हम सभी लोग ऑनलाइन ऑर्डर करते हैं, अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, इस टाइप की चीज़ों का यूज़ करते हैं। तो जैसे ही आप कोई एक प्रोडक्ट को ख़रीदोगे तो उससे सिमिलर प्रोडक्ट आपको नीचे दिखने लगता है। ये कैसे पॉसिबल हो पाता है? ये एआई के कारण ही पॉसिबल हो पाता है। अब एआई क्या है, इंटरनेट बैंकिंग के लिए भी एफिशिएंट है। कैसे? क्योंकि जब भी आप एआई के थ्रू क्या होता है, यहाँ पे आपको क्या मिलते हैं, चैट बोट्स मिलते हैं। चैट बोट्स यानी जिससे आप कुछ भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं, जैसे आस्क दिशा आईआरसीटीसी के लिए है, पीएनबी मित्र है पीएनबी पंजाब नेशनल बैंक के लिए, एसबीआई का भी कुछ था मुझे याद नहीं आ रहा है। तो वहाँ पे क्या कर सकते हैं आप, वहाँ पे मशीन से क्वेश्चन पूछ सकते हैं और machine will answer you how you what you have to do. Suppose that कि मेरे अकाउंट से कुछ पैसे कट जाते हैं तो मैं कैसे उसको रिपोर्ट करूँ आरबीआई को, या कैसे उसको मैं टैकल करूँ, उसका जवाब मुझे कौन दे देगा, मेरे चैट बोट्स दे देंगे। Now AI in robots, इसमें कुछ बताने की बात है ही नहीं। AI technology is widely being used to improve the working of bots, I mean robots, which can perform multiple tasks with their own experience and also learn new things with a better, uh, better perception of the environment. Robots powered by AI uses real-time updates to sense obstacles in the, their path and pre-plan their journey beforehand. ठीक है, तो एआई में भी, हम रोबोटिक्स में तो एआई का यूज़ होता ही है। हेल्थ केयर में भी हम यूज़ करते हैं। हेल्थ केयर में आपके पास स्मार्ट वॉचेज़ हैं जो कि वेरेबल होती हैं, जिसके थ्रू आपके बॉडी का टेम्परेचर कितना है, आप में ऑक्सीजन कितनी है, आपका हार्ट रेट कितना है, आपका स्ट्रेस लेवल कितना है, ये सब चीज़ें आपको ईजिली पता चलती हैं कि आपने कितना मूव किया, कितनी कैलोरी बर्न की, अप्रॉक्सीमेटली आपको उसमें सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहती है। ठीक है, तो ये हो गया। अब एआई की फील्ड्स क्या क्या हैं जल्दी से देख लेते हैं। मशीन लर्निंग, मशीन लर्निंग का मतलब होता है किसी भी एक ऐसी मशीन को डेवलप करना जो उसको आप जितना यूज़ करोगे उतनी क्या हो गया अपने एक्सपीरियंस से बेहतर होती चली जाएगी। मशीन को चीज़ें सिखाना is called your machine learning. Then deep learning. Deep learning क्या है बेटे? मशीन लर्निंग की सब फील्ड होती है जो उसको पढ़ते हैं। Deep learning is a subset of machine learning which itself a subset of AI. It is a function of AI that intimates the works of human brain in processing data and creative patterns for making decision. To achieve this, deep learning uses a multi-layer structure of algorithm called neural network. For example, self-driving cars uses neural network to find out obstacles or lanes. अब देखो इसमें बहुत डीप में दिया है, मतलब अच्छी लैंग्वेज में दिया है, मैं आपको और सिंपल लैंग्वेज में बताता हूँ। देखो पहले हमने बात किया बच्चा एआई की, किसकी बात किया हमने? एआई की। एआई की सब फील्ड क्या है? एआई की सब फील्ड है आपकी मशीन लर्निंग, और इसी की सब फील्ड क्या है आपकी डीप लर्निंग। डीप लर्निंग बोले तो, डीप लर्निंग बोले तो यानी कि एक ऐसी फील्ड जहाँ पे हम क्या करते हैं बच्चा, जहाँ पे हम ये चीज़ डिराइव करने की कोशिश करते हैं कि ह्यूमन का माइंड कैसे काम करता है। We all have neuro system, we all have nervous system. अगर आपके पैर में मच्छर काटेगा तो आपके ब्रेन को आपके न्यूरल नेटवर्क के थ्रू पता चलता है। तो क्यों ना हम ऐसे ही कुछ अपने मशीनों पे भी इनबिल्ड कर दें, मशीनों को भी ऐसा बना दें कि मशीन भी ह्यूमन ब्रेन की तरह काम करने लगे। क्यों ना एक नर्वस सिस्टम और पूरा एक न्यूरल सिस्टम एक मशीन के अंदर डेवलप कर दें। कैसे ये हमारे न्यूरॉन्स जो होते हैं उनके सिग्नल्स जनरेट होते हैं, वो कैसे काम करता है, सेम चीज़ों को डेवलप करना ही क्या है आपकी डीप थिंकिंग है। ये सेल्फ ड्रिवन कार्स में इसका यूज़ किया जा रहा है। नाउ न्यूरल नेटवर्क्स क्या है? Neural networks are the set of algorithm designed based on the structure of human brain to recognize the patterns and classify different types of information. ठीक है, अभी ठंडी है, आप आग ताप रहे हैं, आपके सामने रूम हीटर रखा हुआ है, आपने अपने हैंड्स को उसके सामने ले गए। अब ये आपको कैसे पता कि कब हाथ हटाना है, कब और हाथ आगे ले जाने हैं? Depending upon your signals generated by your brain. Means that आपके हाथ में अगर आपको गर्मी ज़्यादा लगेगी तो आपके न्यूरल नेटवर्क से एक सिग्नल जाएगा ब्रेन के पास कि आप क्या करिए, हाथ हटा लीजिए, गर्मी ज़्यादा लग रही है या फिर आपके हाथ ज़्यादा गर्म हो रहे हैं। तो यही चीज़ जब हम डेवलप कर पाएँ किसी मशीन के अंदर तो उसे हम क्या बोलेंगे बच्चा, उसे हम बोलेंगे neural network. Now AI in ethics we will see in next class. Okay, let me explain you, it will take 2 minutes. Ethics means the moral value, ठीक है, that we have. I will explain all this AI ethics in next class. So if you have any doubt, I am waiting in your WhatsApp class. You can come to the group and you can ask your doubts.